हलो फ्रेंट्स कैसे आप अशा करती हूँ ठीक होंगे और अपनी बग्या में लगे होंगे सबसे पहले मैं आप से गुजाश करूँगी मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए मैरी वीडियो को और चोटी चोटी वीडियो में डालती हूँ जिससे आप आपका समा भी खराप नहों और आप छोटी बाते अपने घर में इंप्लिमेट ला सके यह दिखिए यह मेरे तमाटर के पोदे हैं जो की मैंने घर में ही अपनी जो हम किचन में यूज करते हैं आप देख सकती हैं ये कितने अचछे ग्रह हो रहे हैं तो आज मैं आपको इसके बारे में बात करूंगी जब ठोड़ी घर 극्रोह हो जाएं तो हमें इसकी देखें ज blog को लिगाई हुई है इसकी हमें मिटी लगानी परती है देखिया ऐसे ताकि ये अच्छी तरह ग्रोह क बिट्ऐ के बिट्ञेंट को सके सपोर्ट पूँटी हैПरिफाद म्यूटेटी रहता कि है और हमारी सब्सक्रात्य निकल लंगान garlic पार,। तरहा हम नसे मुझाण आफल होते हैं, तक हमारी होत है आगला हम जाम वक टुड़ेंब के भादाब सेटी। पोदा ही हमारा ले सके और इसके नीचे सरक होते हैं ये तो ये भी हम काड सकते हैं ताकि पोदा उपर की तरफ बड़े और फिर ये और बढ़ा हो सके यह अप देख सकते हैं अब कैसे कितने अच्छे पोदा होते बंड है ये जो कि कि मैं निकाल दिया इसमें और इसके लावा देख सकती है कि इसके बीच में दुखिए फूल भी निकलने शुरू हो गया है जब जह पूल निकलने शुरू हो जाएं तो इसको आप ऐसे ऐसे घे तो यह से टमाटर बन जाएगा इसका पॉलिनेशन हो जाती है ऐसे अपने आपी ऐसे करना जरूरी होता है अगर हम जल्दी चाहते हैं वैसे तो वैसे भी टमाटर बनेगा लेकिन अगर हम जल्दी चाहते हैं तो ऐसा करना जरूरी होता है देख सकते हैं आप इसमें भी बन रही हैं तो इसमें से आपको घास निकालने पड़ेंगे ताकि मिट्टी जो है साफ हो और इसको मिट्टी भी लगाने पड़ेगी। ताकि इसमें अच्छे ठंग से टुमटर बन सकें, देख सकते हैं इसके नीचे सबी में ने कब निकाल दिया और इसको आपने एक दिन चोड़ कर पानी देना है, डेलि आपने इसको पानी नहीं देना है एक दिन चोड़कर पानी दे जब जिस दिन पानी दे उस दिन इसको अच्छी तरह पानी दे और नेक्स्ट यह आप इसकी गुड़ाई कर सकते हैं अगर चाहें लेकिन हफ्ते में एक बार गुड़ाई तो इसकी करनी जुरूरी है ताकि आपको अच्छे टमटर मिल सकें तो देखिए यहां पर भी कितने टमाटर निकलने के निक आ रहे हैं सभी में निकल रहे हैं सो देखिए यह सब मुझे फ्री में ही मिले हैं यतने पौदे यह मेनी घर के उसमें टमाटर से ही इनको ग्रो किया है और अच्छा लगता है जब हम खुद इनको पोड के रूम में ग बोध खुद में आपने ही बनाती हूं और फिर इसको ग्रोग करती हूं तो आप भी ऐसे करें और और गयनिक टुमठा पाएं आशा करती हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप इसको शियर भी करेंगे और इसको इंप्लिमेट भी करेंगे आप दुरूर खर में आसा करके देखेंगे Thank you friends मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए Have a nice day Happy gardening